अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी शोज जी फाइड के साथ बिलकुल फ्री कीरतन और रिमजिम की शादी करानी हो मतलब अगर परिवार को एकसेप्ट करना हो तो उसके लिए हमें शक्ती की शादी शिव से करानी होगे मैंने समझाया मनुरमा जी पर वो थोड़े पुराने ख्यालात के हैं मैंने समझाया कि इसमें रिमजिम की कौन सी गलती है है ना सारी गलती तो उस घटिया रंजन की थी है ना उसी ने सब जूट बोला पर वो समझी नहीं रहा है क्या है ना कि सारे लोग सिर्फ समाज की सुन कि को हम कैसे बहु बनाएं मैं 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 खुद बात करूंगी नमाजी से वो मेरी बात मान जाएंगी आप मेरा याकिम कीजिए मेरी रिमजी मैं इसे नहीं है उसमें सब गुन है मैं जानती हूँ मनुरमाजी हमारी रिमजीम हीरा है हीरा है पर क्या करूँ मा के सामने इस हीरे की चमक बिल्कुल फीकी है मंदिरा भाबी अब आप ही बताएए मैं क्या करूँ मेरी रिमजिम की जिनकी अब आपके हाथ में आप बताएए अब जो कहेंगी मैं करूँगी आप उसे बचा लेजे प्लीज अब वैसे आप एक हीरा है हाँ हाँ जो मा की आखों में च्छाई भी है अच्छा वो अगर मिल जाए ना तो मा रिमजिम को भी अपना लेगी नहीं मैं समझी नहीं मतलब क्या मतलब की अगर कीर्टन और रिमजिम की शादी करानी हो मतलब अगर परिवार को एकसेप्ट करना हो तो उसके लिए हमें शक्ति की शादी शिफ से करानी होगी चाजी जे डॉक्र शेफ अमसे प्यार नहीं करते है नहीं में और शक्ति अक दूसरे से प्यार नहीं करते है प्यार अगर पूरा हो तोनों का हो कम्क्लीट हो तब ही ओवरना नहीं पर अगर मैं अपने परिवार को रिमजिम के शादी के लिए मना सकती हूँ तो आप शक्ती को क्यों नहीं मना सकती आप समझने की कोसिस क्यों नहीं कर रही सक्तोडी ने मुझे साप साप सब्द में कहा है कि वो डॉक्टर सीव से सादी करना नहीं चाहती है अरे मनोरमा जी, काहार तो साफ साफ मेरे परिवारवालोने भी है किरिमजिम किर्टन के लिए नहीं है, उसके लेविल की नहीं है पर आप ही बताईए क्या करें जो सल्यूशन था, जो हो सकता था, वो मैंने आपको बता दिया अब आप ना कर रहे हैं, तो मैं क्या कर सकती हूँ डॉक्टर शिव और हमारी शादी नहीं हो सकती अगर शादी हो भी गई, तो हमें ये बात जिंदिगी भर खाती रहेगी कि हमारी शादी किसी ऐसे इंसान से हुई, जो हम इसे प्यार ही नहीं करता है